हालो मित्रो आगल ना वीडियो मा आपने जोयू के हामीद छे इदगा जवा माटे नी दादी साथे जीद करी अने गामना लोको साथे निकडी गयो चे रस्तामा तेने अदालत कॉलेज कलागर बदु जोयू मिठायो थी नी दुकानों जोयी चे खुब शनगारेली आती हवे आगड अपना पाटनी चर्चा करिये सहसा इदगा नजर आई इमली के घने वरुक्षो की छाया है नीचे पका फर्ष है उस पर जाजिम बिची हुई है रोजेदारों की पंक्तिया एक के पीछे एग न जाने कहां तक चली गई है यहां कोई धन और पद नहीं देखता इन ग्रामिनों ने वजू किया और पिछली पंक्ति में खड़े हो गए कितना सुंदर संचालन है कितनी सुंदर व्यवस था हजारों सीर एक साथ सिस्दे में जुक जाते हैं फिर सब एक साथ खड़े हो जाते हैं मानो ब्रातरुत्वा का एक सुतरा समस्त आत्माओं को एक विशय में बालोकों से कम उत्साई नहीं है यह देखो हिंडोला है मित्रो इदगा सामे आवी गई आमलीना व्रुक्ष्नी नीचे पाक्को ओटलो बनावेलो चे एनी उपर शेत्रन जी पाथरेली चे अने दरेक जैलो कोई रोजा राख्या चे दे दरेक जणा एककच पंक पंटी मा एक हार बंद त्या इश्वरी सामे माथु जुकावीने उभा चे अईया एक सरस बाबत जोवा मली चे के आमा कोई नथी पैसा जोवा मा आउतु के कौनी पस्ते किटला पैसा चे जे जे प्रमाण आवे ए प्रमाणे लाइन मा उभा रही जाई चे अईया कोई प सुन्दर व्यवस्था के टली सुन्दर संचालन मित्रो मुस्लिम जे भायों चे लोको जारे नमाज पढ़वा माटे जाई चे मस्जीद मा त्यारे आमा लख्यू चे के वजू करीने तो वजू एटले शू है चे तो के ए मस्जीद नी बार पाणी नो कूंड है चे जैनी सुन्दर हाथ पग मोडू दोई और स्वच थाई ने अंदर नमाज पढ़वा माटे जवानू है चे अवे नमाज रोजानी पूरी थाई गई चे लोको एक बिजाने गली मली राया चे अने हवे शरू थाशे मिठाई नी अने रमकडानी दुकानों पर भीड लोको एक नाने मोटा सव को एकला सरखा उत्साईच एक पैसा देकर चड़ जाओ कभी आसमान में जाते हुए मालू होता है कभी जमिन पर गिरते हुए यह चरकी है लकडी के हाथी गोडे और उंट छडों से लटके हुए हैं एक पैसा देकर बैट जाओ और पच्चीस चकरों का मज लो मवमूद मौसीन नूरे और सम्मी इन गोडों पर बैठते हैं हामित दूर खड़ा है तीन पैसे तो उसके पास है अपने कोशका एक तिहाई जरा सच चकर खाने में नहीं दी सकता विद्यारती मित्र बद्दाज बाड़ों को मुख्या आकर्शन आपड़े पन मेडा मा जही है तो आपड़े वेल्ला जूए कि क्या चकडोड चैने क्या बैसू आपन नाना बाड़ों को आता एक पैसा मा 24 चकर 25 चकर लाकडीना हथी गोडा आउंट एक थामला साथे लटकेला हो एना उपर बैसी जमानू मौसीन महमोद नूरों सम्मी बद्दा गोडा उपर ब बैसी शकतो नती तमें विचारों ए नाना बालक नी मनोद अशा एक पण नानो चैने किटलो बुदू बैसवा माटे इच्छा थाती अशे पण ए पोते अटली नानी उमर मा एकलो समझू छे के हूं मारा मारी पासे जे त्रोन पैसा चैने यमाथी त्रीजो भागे का चकर खावामा नाव आपरी शकू अवी समझन ए परिसिती थीज घडाई चै आपने ए जल्दी समझन नथी पड़ती पर परिसिती मानस ने घड़े चै आवस्तु जुवा माला चै सब चर्खियो से उतरते हैं खिलो ने उधर दुकानों की कतार लगी हुई है तर तर के खिलो न हैं सिपाई और गुजरिया राजा और वकील भिष्टी और दोबीन वाह लगता है अब बोलना ही चाहते हैं मौमुद सिपाई लेता है खाकी वर्दी और लाल पगड़ी वाला कंदे पर बंदुक रखे हुए मालूम होता है अभी कवायत कि ये चला आ रहा है मौसिन को भि जीद गा रहा है बस मशक से पानी उडेल नहीं चाहता है बद्दाज चकडोल पर थी नीचे उतर्या रमकड़ा लेवा माटे गया दुकानों पर लांबी ने लांबी लाइनों लागेली हती सिपाई हतो वकील हतो विष्टी हतो तोबी हतो बद्दाज बालों को ये अलग- आजना समय मा आपणने जोवा मडतो नथी तो विष्टी एक एवू एव्यक्ती छे जे चामड़ानों ठेलों है जे लटकाई ने एनी अंदर पाणी भरेज पहलाना समय ने अंदर तो घर घर नल नाता तो विष्टी ने अवरी ते पाणी मंगावा मा आवे ने पैसे आप किल से प्रेम है काला चोगा नीचे सफेद अचकन अचकन के सामने की जेब में घड़ी सुनहरी जनजीर एक हाथ में कानुन का पोथा लिए हुए मालूम होता है कि अभी किसी अदालत के जीरा यह बहस किये चले आ रहा है यह सब दो-दो पैसे के खिलोने हैं हमित के पास क्या करेगा मित्र नानी उमर नी समझन जुओ रमकडा तो दरेक बालक ने गमें अने एपन बालक जहतो बद्धा एना मित्रो यह रमकडा लिदा नुरे ने वकिल लिदो बद्धा ज किलोना रमकडा जी अता इटला बदा सुन्दर अता के दरेक नू मन लल चाए पड़ हा तो तूटी पड़े दो तूटी जाए रंग उखडी जाए ते वो इवा रमकडा लिने महरे शुकान नहीं अती हैं किसीने रेवडिया ली हैं किसीने गुलाब जामुन किसीने सोनहलवा मजे से खाय रहे हैं हामित बीरा दरी से पुरुथक है अब आगे के पास तीन पैसे हैं क्यों नहीं कुछ लेकर खाता ललचाई यांको से सबकी और देखता है रमकड़ा पची मिठाईनी दुकानावी अटलो नानो बाड़ा चे तुम अपड़ेनो कंट्रोल जुओ कोई रेवडी लिधी कोई गुलाब जांबू लिधा कोई सोन हलवो लिधा बद्धा खावा लागया पड़ हामिद या बद्धा थी दूर चे हामिद नी पासे छे त्रोन पईसा एनने एव थव के हुँ आलाईने खाईश तो मारा त्रोन पईसा माथी केटला पईसा ओछा अने खावा थी मनशू लाप थवा ना जा एना मित्रों चेहनी उमर पड़ ना नीच एले वू विच्छा रहा चेहनी पड़से त्रोन पईसा चेह तो लईने खाई आक लल्चाईली लाल्चू नजर अमरी सामुझ हुए चेहना बढ़ला एनी चाते लईने खाई मिठायों के बाद कुछ दुखा ने लोहे की चीजों की है कुछ गिलट और कुछ नकली गहनों की लड़कों के लिए यहां कोई आकर्शन नहीं है वे सब आगे बढ़ जाते है हामिद लोहे की दुखान पर रुख जाता है कई चीम्टे रखे हुए है उसे ख्याल आया कि दादी के पास चीम्टा नहीं है तो वेसे रोटियां उतरते हैं तो हाथ जल जाते हैं अगर वह जिम्टा लेकर दादी के पास दादी को दे तो कितनी प्रसंण होंगी फिर उनकी उंगलिया कभी भी नहीं देखता या फिर घर पहुंचते पहुंचते तूट फूट कर बरबाद हो जाएंगे चिम्टा कितने काम की चीज है रोटिया तवे से उतार लो चुलहे में से इकलो कोई आग मागने आए तो चटपट चुलहे में से आग निकल कर दे दो अम्मा बेचरी को कहां उचे गाम लोको साते त्याथी एने पोताना माटे खावानो ना लेदू चकडोल मा बैसवा माटे ना बैठो एने कश्ण माज ध्यान ना प्यू मातर एने जोयू के मारी दादी छे ए दर्रोज छुला माथी जेरे रोटली उतार चे त्यारेनो हाथ दाजी जाई चे तो मा अरे मारे एमारी दादी माटे आ कामनी एक वस्तु लई लेवी छे ले वीचारो के जे समझन छे ए आ परी स्थिती हमेशा व्यक्ती ने घडे छे अने एने चिपियाना उपाई पन केटला बदा कई दी दा केटलो बदो कामनो छे रोटी उतारवा माटे आग कोई मागवा आवे तो आप्पा माटे आ आ रिते तैने पुताना दादी विशे विचारी ने चिपियो लेवा माटे नू नक्की करिए मित्रो अवे आगलनो पाट आपड़े आना पचीना वीडियो माँ जोई शू अभार